हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि V SHAPE RECOVERY के बाद आपको क्या करना चाहिए, उसके बाद हमें बाई साइड की तरफ जाना या फिर सेल साइड की तरफ जाना है। बहुत सारे लोग V SHAPE RECOVERY तक तो ठीक ठाक काम कर लेते हैं, लेकिन उसके बाद क्या करें वहीं पे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं और वहीं पे मैक्सिमम लोग गलती कर बैठते हैं। इसलिए V SHAPE RECOVERY के बाद आपको एग्जैक्टली क्या ट्रेडिंग STRATEGY फॉलो करना है, क्या टेक्निक फॉलो करना है, उसके ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं, ताकि अगली बार जब भी आपको V SHAPE RECOVERY complete होता हुआ दिखे उसके बाद आप एक क्लियर कट माइंड से अपने लिए ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सके। तो चलिए इसको सीखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये जो चार्ट है आपका ब्रिटानिया इंडस्ट्री का डेली चार्ट है। सबसे पहले अगर हम टाइम फ्रेम के ऊपर बात करें तो इसका इस्तेमाल आप किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। यहाँ पे हम डिफरेंट एग्जांपल लेने हैं डिफरेंट टाइम फ्रेम के, तो जिस भी टाइम फ्रेम में आप V SHAPE RECOVERY देखते हैं सेम टेक्निक सेम STRATEGY को फॉलो करते हुए वहाँ पे भी आप अपने लिए ट्रेडिंग सेटअप तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें कैसे ट्रेडिंग सेटअप तैयार करना वो फाइंड करना। सबसे पहले हमें क्या फाइंड करना होगा, हमें सबसे पहले V SHAPE RECOVERY को आइडेंटिफाई करना होगा। तो सबसे पहले हमारा ये सिंपल सा काम है V SHAPE RECOVERY को आइडेंटिफाई करना। तो यहाँ पे अगर आप चार्ट पे देखें तो देख सकते हैं यहाँ से प्राइस आपका नीचे गिरना स्टार्ट हुआ है और यहाँ तक नीचे गिरा, फिर यहाँ से V SHAPE RECOVERY बनना स्टार्ट हुआ और यहाँ पे आप आके V SHAPE RECOVERY complete हो गया। अब V SHAPE RECOVERY complete हो गया, इसके बाद क्या करें, मैक्सिमम लोग यहाँ पे बाई करते हैं, यहाँ पे बाई करके यहाँ तक प्रॉफिट बुक कर लेते हैं, यहाँ तक टारगेट प्राइस रहता है। लेकिन इसके बाद करना क्या है, लोग यहीं पे कंफ्यूज होते हैं और जैसे ही आप मार्केट में कंफ्यूज हो गए, आपका कोई क्लियर कट डिसीजन नहीं होगा तो आपको लॉस में जाने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए जब भी मार्केट में कंफ्यूजन हो तो आप ट्रेड ना करें, मार्केट में आप क्लियर कट माइंड से ही ट्रेड इनिशिएट करें। तो यहाँ पे आगे अब हमें कंफ्यूज नहीं होना है। इसके बाद दो ही काम हो सकता है, प्राइस यहाँ से नीचे साइड की तरफ जा सकता है या फिर ऊपर साइड की तरफ जा सकता है। तो कब ऊपर जाएगा और कब यहाँ पे हम बाई करेंगे और कब नीचे जाएगा और कब यहाँ पे हम सेल करेंगे, इस चीज़ को समझने की ज़रूरत है, क्योंकि इसके बाद वाकई प्राइस किसी भी डायरेक्शन में जाता हुआ दिख सकता है। तो हमें काफ़ी हद तक प्राइस एक्शन को फॉलो करना। लेकिन इन जनरल टर्म्स क्या होता है, देखिए जो भी लोग यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे डिलीवरी में या फिर लॉन्ग टर्म के लिए बाई किए होंगे या फिर शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए बाई किए होंगे, उसके बाद प्राइस नीचे गिरा, वो यहाँ पे ट्रैप में फंस गए होंगे। अब सारे लोग निकलना नहीं चाहते, कुछ लोग इसको होल्ड भी करते हैं। अब जिन लोगों ने होल्ड किया, प्राइस नीचे गया, अब जब प्राइस आपका ऊपर आना स्टार्ट किया तो जो भी लोग यहाँ पे बने हुए थे पहले से, जैसे ही प्राइस इसके आसपास आया वो क्या करेंगे, उनको अच्छा खासा नुकसान हो रहा था, अब वो देख रहे हैं कि उनको नुकसान नहीं हो रहा और थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो रहा है या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट में आ गया है, तो वो सबसे पहले जो पैसा फंसा हुआ था उससे निकालना चाहेंगे, यानी वहां पे वो एग्जिट करेंगे। एज अ रिजल्ट यहाँ पे थोड़ा बहुत हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिल जाता है। तो इसी के लिए जब भी आपका V shape recovery complete होता, थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है और एज अ रिजल्ट प्राइस थोड़ा बहुत आपको नीचे साइड की तरफ जाता हुआ दिखता है, यानी प्राइस में थोड़ा बहुत हमें रिवर्सल देखने को मिलता है। अगर इस तरह का V shape recovery है तो थोड़ा बहुत प्राइस आपका ऐसे आता है, और अगर आपका इस तरह का V shape recovery है तो इस तरीके से प्राइस थोड़ा सा नीचे जाता हुआ दिखता है। तो जब भी V shape recovery बनता है तो in general time 60 to 70% times आप बोल सकते हैं कि हमें थोड़ा बहुत प्राइस में रिवर्सल देखने को मिल जाता है। तो ये रिवर्सल हमें कब देखने को मिलेगा और कितना रिवर्सल हमें देखने को मिलेगा, यहाँ पे जो रिट्रेसमेंट या फिर पुल बैक आप बोल सकते हैं, इसके लिए सटीक वर्ड है, तो वो हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कितना रिट्रेसमेंट देगा कितना पुल बैक देगा, उसके लिए हम एक इंडिकेटर का इस्तेमाल करते हैं, वह है आपका फिबोनाची रिट्रेसमेंट। देख सकते हैं यहाँ पे हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट इंडिकेटर का इस्तेमाल किया है। हम इसका कहाँ से इस्तेमाल करेंगे, सबसे पहले जहाँ पे आपका लो बना है और जहाँ पे V shape recovery complete हुआ वहाँ पे हम फिनिश करेंगे। तो इस तरीके से हमने ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पे जनरल जो हमें रिट्रेसमेंट देखने को मिलता है, जो पुल बैक देखने को मिलता है, वो हमें 23% के आसपास देखने को मिलता है, 38% या फिर 61%, इन्हीं तीन में से कोई एक लेवल के आसपास हमें रिट्रेसमेंट देखने को मिलता है। 78% रेयर केस में आता, बहुत कम आता हुआ दिखता है। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे निगेटिव पैटर्न देख रहे हैं, निगेटिव प्राइस एक्शन देख रहे हैं, तो अगर हम सेल साइड की तरफ जाएंगे तो हमारा फर्स्ट टारगेट प्राइस होगा 23%, सेकेंड टारगेट प्राइस होगा हमारा 38% और थर्ड टारगेट प्राइस होगा हमारा 63%। तो इन्हीं तीन टारगेट प्राइस के लिए जाना और हमेशा यहाँ पे आपको क्या चेक करना है, एक चीज़ आपको यहाँ पे हमेशा चेक करना है, वो है आपका रिस्क रिवॉर्ड। अगर आपका रिस्क और रिवॉर्ड आपके फेवर में है तो यहाँ पे आप आसानी से ट्रेड इनिशिएट कर सकते नहीं है तो यहाँ पे आपको ट्रेड इनिशिएट नहीं करना है। तो यहाँ पे आपको एक और चीज़ हमेशा देखना, वो क्या है, वो है आपका रिस्क रिवॉर्ड। जब भी आपके फेवर में रहे तभी आपको ट्रेड लेना है, अगर आपके अगेंस्ट में रहे यानी रिस्क ज़्यादा रहे और रिवॉर्ड कम रहे तो आपको यहाँ पे ट्रेडिंग अवॉइड करना है। ये चीज़ आपको सोच समझ के करना है। तो पहला काम है कि यहाँ पे हम रिट्रेसमेंट पुल बैक को प्ले करते हुए ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं अगर निगेटिव प्राइस एक्शन आया तो। जैसे यहाँ पे देखिए V shape recovery complete हो गया, उसके बाद आपका ये रेड कैंडल बना है, जिसमें निगेटिव वॉल्यूम है और रेड कैंडल में स्ट्रेंथ भी है। उसके बाद अगला आपका इनसाइड बार कैंडल का फॉर्मेशन होना शुरू हो गया। तो इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट को मार्क करेंगे, जैसे प्राइस लो को ब्रेक करके निकलेगा हम सेल साइड की तरफ जाएंगे, ये पॉइंट मेरा एसएल बनेगा और पहला टारगेट प्राइस हमारा ये बन जाएगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो काफी हद तक रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में बनता हुआ दिख रहा है, क्लियर कट लग रहा है कि रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में है। तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं, लेकिन अगर रिस्क रिवॉर्ड हमारे फेवर में नहीं होता तो यहाँ पे हम ट्रेड नहीं लेते। तो पहला टारगेट प्राइस हमारा ये होगा, दूसरा टारगेट प्राइस ये होगा और तीसरा टारगेट प्राइस आपका 61% के करीब होता दिखेगा। तो देखिए नीचे आया 23% को टच किया, फिर आपका 38% करीब आया लेकिन इसको टच नहीं किया, तो वापस से यहाँ पे आया और यहाँ पे अपना हम प्रॉफिट बुक करके निकल जाएंगे। तो यानी यहाँ पे हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। यानी v shape recovery के बाद जो ये आपका रिट्रेसमेंट दिखाया है लगभग आपका 23 से 30% का, उस रिट्रेसमेंट में भी हमने प्रॉफिट बना लिया। तो पहला पॉइंट है कि आप रिट्रेसमेंट को फॉलो करते हुए वहां से प्रॉफिट बना सकते हैं। दूसरा कि यहाँ पे जो v shape recovery complete हुआ है उस पॉइंट को हम मार्क कर देंगे और जैसे ही प्राइस इसको ब्रेक करके ऊपर निकलेगा हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे ब्रेकआउट के लिए जाएंगे, हम इसको ब्रेकआउट के रूप में ट्वीट करेंगे और यहाँ पे हम इसी पॉइंट के आसपास बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम क्लियर कट एंट्री लेंगे और जो इसको ब्रेक करके नीचे गया उसका लोएस्ट पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा। फिर यहाँ पे हम ट्रेलिंग एसएल या फिर previous swing high swing low के बेसिस पे अपना टारगेट प्राइस सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑल the way अगर हम बात करें जो हमने एंट्री लिया है वो लिया 3086 के आसपास और ऑल the way price आपका 3300 से भी ऊपर गया है। अगर हम एग्जैक्ट बात करें तो प्राइस आपका काफ़ी ऊपर तक गया। तो यहाँ पे आप आसानी से अच्छा खासा प्रॉफिट सकते हैं। तो यहाँ पे हमने v shape recovery को आइडेंटिफाई किया है और उसके बेसिस पे दो चीज बनाया, एक तो हमने रिट्रेसमेंट को प्ले किया और दूसरा हमने ब्रेकआउट को प्ले करते हुए दोनों जगह से प्रॉफिट बनाया। कई बार आपको यहाँ से प्रॉफिट मिलता हुआ नहीं दिखेगा रिट्रेसमेंट से, यहाँ से नहीं मिलता है तो हम यहाँ से जा सकते हैं और दोनों में भी नहीं मिलता है तो हम नहीं जाएंगे, जबरदस्ती का ट्रेड नहीं लेना है। तो उम्मीद करते हैं ये एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। दूसरा एग्जाम्पल हम आते हैं और ये आपका एच सी एल टेक का चार्ट और यहाँ पे हम आवरली टाइम फ्रेम में आ गए। मैंने आपको पहले ही बोला था कि इसका इस्तेमाल हम किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। आगे हम और भी एग्जांपल लेंगे जहाँ पे हम डिफरेंट टाइम फ्रेम में बात करेंगे। तो आवरली टाइम फ्रेम में भी हमें सबसे पहले v shape recovery फाइंड करना, जो कि यहाँ पे हमने फाइंड कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा लाइन है। अब यहाँ पे हम रिट्रेसमेंट के लिए जाएंगे तो यहाँ पे हमें जो रिट्रेसमेंट देखने को मिलेगा कितना देखने को मिलेगा, सबसे पहला 23%, फिर 38%, फिर 61%। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि गिरावट जो दिखा है उसके बाद स्ट्रेंथ कहाँ पे है, उसके बाद ये आपका डोजी कैंडल फॉर्म किया है जो दिखा रहा है कि जितना स्ट्रेंथ सेलर के पास है उतना ही स्ट्रेंथ बायर्स के पास है, यानी यहाँ पे सेलर्स थोड़े से कमजोर हुए और बायर्स थोड़े से मजबूत हुए। उसके बाद जैसे ग्रीन कैंडल बना इसके बाद यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा और ये मेरा टारगेट प्राइस होगा फर्स्ट और ये हमारा सेकंड टारगेट प्राइस हो गया। तो ऊपर गया है और 38% के लेवल को टच किया और वहां से फिर से नीचे साइड की तरफ आता हुआ दिख गया। तो यहाँ पे हम आसानी से अच्छे खासे प्रॉफिट के लिए जा सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पे हम रिट्रेसमेंट को प्ले करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। फिर प्राइस आपका इसका जो लाइन है उसको ब्रेक करके नीचे नहीं आया, मतलब यहाँ पे हम जो ब्रेक डाउन के लिए नहीं जाएंगे। हमने अच्छा खासा वेट किया, उसके बाद नहीं आया तो फिर हमारे कोई काम का मूव नहीं रह गया। फिर ये वी शेप जो रिकवरी या फिर पैटर्न हमें देखने को मिला है उसका अब कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रह गया, फिर हम ट्रेडिंग अवॉइड करेंगे। तो यहाँ पे हमें छोटा सा प्रॉफिट मिला है रिट्रेसमेंट के जरिए। तो ऐसा ही कई बार आपको छोटा सा प्रॉफिट मिलेगा, कई बार आपको ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन के जरिए भी प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो यहाँ पे हम तीसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। ये है आपका इंडसइंड बैंक का आवरली चार्ट वाला एग्जाम्पल है। यहाँ पे भी देख सकते हैं, सबसे पहले हमने v shape recovery को यहाँ पे आइडेंटिफाई किया है। अब उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसके बाद दो काम हो सकता है, यहाँ से रिट्रेसमेंट आएगा नहीं तो ब्रेकआउट आएगा। तो सबसे पहले हम रिट्रेसमेंट की तैयारी करते हैं क्योंकि जनरल टर्म्स में हमें यही देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखिए आपका काफी हद तक थोड़ा बहुत इवनिंग स्टार या फिर निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न जैसा भी फॉर्मेशन होता हुआ दिखा है। परफेक्ट इवनिंग स्टार तो नहीं है लेकिन काफी हद तक निगेटिव कैंडलस्टिक पैटर्न है और 23% के बाद हमें एंट्री का मौका मिला है। तो यानी यहाँ पे हम एंट्री लेंगे और आपका 38% और 61% के टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। और जो कैंडल ऊपर निकला यहाँ पे हम अपना एसएल के रूप में ट्वीट करेंगे। तो ऊपर गया और देख सकते हैं दोनों टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट कर दिया, यानी रिट्रेसमेंट में भी अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया। और यहाँ पे जो रिट्रेसमेंट आया वो लगभग आपका 61% का रिट्रेसमेंट यहाँ पे हमें देखने को मिला है। तो आपने देखा कि रिट्रेसमेंट 61% का भी देखने को मिलता है, लेकिन ऐसा रिट्रेसमेंट आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। इतना रिट्रेसमेंट के बाद तो आपको ट्रेंड ही चेंज होता हुआ दिख जाएगा। फिर यहाँ से प्राइस आपका अपसाइड की तरफ गया है और हम क्या करेंगे, हम इसके हाई मार्क करेंगे और जैसे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, यानी यहाँ पे हम इसको ब्रेकआउट के रूप में ट्रीट करेंगे। यहाँ पे भी हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेके इस अपसाइड मूव से भी हम प्रॉफिट बना सकते हैं। अगर हम इस लेवल पे भी एंट्री लेते हैं फिर भी हमें यहाँ पे लगभग 60 टू 100 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिलता हुआ आसानी से दिख जाएगा। फिर हम इस अपसाइड मूव से भी आगे का अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो ये हो गया अलग एग्जाम्पल। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा लोअर टाइम फ्रेम में आना चाहेंगे तो यहाँ पे हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं और अब हम आते हैं लोअर टाइम फ्रेम में, कोटक महिंद्रा बैंक के 15 मिनट वाले टाइम फ्रेम में। यहाँ पे भी देखिए ये आपका इस तरीके से v shape recovery कंप्लीट किया है। तो यहाँ पे सबसे पहला काम क्या होगा कि हमें रिट्रेसमेंट खोजना है कि रिट्रेसमेंट का कोई अपॉर्चुनिटी है या नहीं है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो हमें जो बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेना होगा इस लेवल के आसपास लेना होगा और सबसे पहला जो टारगेट होगा वो 23% होगा क्योंकि हम इससे नीचे एंट्री ले रहे हैं, तो छोटा सा टारगेट होगा और एसएल काफी बिग हो रहा। मतलब यहाँ पे जो रिस्क है वो काफ़ी ज़्यादा है और जो रिवॉर्ड यहाँ पे हमें मिलता हुआ दिख रहा है वो काफ़ी कम है। दूसरा टारगेट प्राइस ये, तीसरा ये हो सकता है, लेकिन वो दूसरा है, हमें पहले टारगेट प्राइस के लिए जाना है और उसके बेसिस पे रिस्क रिवॉर्ड कैलकुलेट करना है। उसके बेसिस पे कैलकुलेट करें तो फेवर में नहीं है, मतलब यहाँ पे हम ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। फिर आपका प्राइस नीचे आया, लेकिन जो हमारा नेक लाइन था जहां पे V shape recovery complete हुआ उसको अभी ब्रेक नहीं किया। अगर इसको ब्रेक करके नीचे आ जाता है और क्लोजिंग इसके नीचे देता है, उसके बाद सेलर्स में स्ट्रेंथ दिखता है, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम ब्रेक डाउन के लिए जा सकते हैं, लेकिन अभी हमें फिलहाल यहाँ पे कोई ट्रेड इनिशिएट नहीं करना है। तो आपको V shape recovery के बाद कब ट्रेड नहीं करना है ये भी आपको पता होना चाहिए, इसलिए हमने डिफरेंट एग्जांपल लिया है और डिफरेंट टाइम फ्रेम में लिया ताकि आपको समझ में आना चाहिए कि कब हमें ट्रेड लेना है, कब हमें दो दो बार ट्रेड लेना, कब हमें एक बार ट्रेड लेना और कब हमें ट्रेड नहीं लेना। सो उम्मीद करते हैं ये यूनिक कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि इस तरह का कॉन्सेप्ट आपको कहीं और नहीं मिलेगा, हमारे यूट्यूब चैनल पे ही मिलेगा। तो रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि जब भी हम अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें वो वीडियो आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपको प्राइस एक्शन और टेक्निकल एनालिसिस के बारे में और इंडिकेटर के बारे में सीखना है तो हमारा कोर्स भी है, हमने कोर्स भी लॉन्च किया है, तो उसके लिए आप हमारा मोबाइल ऐप equity2Commodity को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पे आप कोर्स भी देख सकते हैं। और साथ ही साथ इसके अलावा फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में भी आपको कोर्स मिलेगा, जहां पे हमने बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सब कुछ बताया और आपको स्टॉक मार्केट के बारे में भी बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा। और ये सब कोर्स देखने के बाद, ये सब कोर्स सीखने के बाद आप खुद को एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में ट्रेड कर सकते हैं और खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं और आप ट्रेडिंग को काफ़ी हद तक एज ए कैरियर के रूप में भी यूज कर सकते हैं। तो अगर आप ट्रेडिंग को कैरियर बनाना चाहते हैं तो एक बार आप हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड करके कोर्स को जरूर विजिट कीजिए, पसंद आता है तो आप उसको इनरोल कर सकते हैं। सो that's all, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंफॉर्मेटिव कंटेंट को लेके। जय हिंद।